नमस्कार, Uttar Pradesh Times देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ स्वाति सिंह। बदलाव की यात्रा में बदलते उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में क्या कुछ हुआ, ये नजर डालते हैं। UP Board से जुड़े सत्ताईस हजार से अधिक स्कूलों के कक्षा 9 से 12वीं तक के एक करोड़ छात्रों को साल 2025 और 26 सत्र में समय से किताबें मिलेंगी। बोर्ड के अधिकारियों ने साल 2024-25 सत्र में किताबें न छपने से चिंतित होकर तैयारियां शुरू कर दी है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर महेंद्र देव ने NCERT से किताबों का कॉपीराइट मांगने के लिए शासन से अनुमति मांगी है। इसके लिए प्रदेश सरकार ने NCERT को साल 2021 की रॉयल्टी और GST का 2 करोड़ से अधिक रकम देने की तैयारी की है। पिछले सालों में किताबें जुलाई में उपलब्ध होती थी, जबकि शैक्षणिक सत्र 1 अप्रैल से शुरू हो जाता है। इस बार बोर्ड ने प्रक्रिया को तेज कर दिया है ताकि बच्चों के हाथों में समय पर नई किताबें पहुंच सके। उत्तर प्रदेश के करीब 25 लाख राज्य कर्मचारियों और पेंशनरों को इस बार दिवाली से पहले सैलरी और पेंशन देने का ऐलान हो चुका है। सभी कर्मचारियों और पेंशनरों के खाते में बुधवार यानी कि 30 अक्टूबर को वेतन का भुगतान कर दिया जाएगा। योगी सरकार ने इस बार दिवाली से पहले सभी को वेतन और पेंशन देने का शासनादेश जारी किया था, जिसके बाद वित्त विभाग की तरफ से सभी की सैलरी और पेंशन रिलीज करने की तैयारी पूरी कर ली गई है। गौरतलब है कि योगी सरकार ने दिवाली पर बोनस और तीन फीसदी महंगाई भत्ते का ऐलान किया था, जिसका भुगतान भी कर दिया गया है। अब कर्मचारियों को दिवाली से पहले वेतन देने की तैयारी है ताकि सभी दिवाली अच्छे से मना सके। दिवाली से पहले सैलरी के भुगतान से बाजार में भी रौनक देखने को मिल रही है। व्यापारियों को उम्मीद है कि वेतन और पेंशन के भुगतान से बाजार में डेढ़ सौ करोड़ तक खर्च हो सकता है। दिवाली पर दिल्ली से प्रयागराज आने वाली ट्रेनों में लंबी प्रतीक्षा सूची को देखते हुए रोडवेज के प्रयागराज रीजन ने अतिरिक्त बसों का संचालन एक दिन पूर्व ही शुरू कर दिया। दिल्ली से यात्रियों को लाने के लिए रोडवेज ने आधा दर्जन बसें भेजी। पूर्व के मद्देनजर यूपी रोडवेज द्वारा 29 अक्टूबर से अतिरिक्त बसें चलाई जाने की तैयारी की गई थी, लेकिन दिल्ली से आने वाले भीड़ को देखते हुए यूपी रोडवेज ने दिल्ली से प्रयागराज के लिए अतिरिक्त बसों का संचालन सोमवार से ही शुरू कर दिया है। यूपी रोडवेज प्रयागराज रीजन के क्षेत्रीय प्रबंधक एम के त्रिवेदी ने बताया कि 10 नवंबर तक बसों के अतिरिक्त फेरे लगेंगे, क्योंकि दिवाली बाद छठ पर्व भी होना है। आज रूट पर बसों के एक सौ छप्पन फेरे नियमित रूप से लगेंगे। राज्य कर विभाग ने इस दिवाली पर एक अनोखी पहल की है, जिसके तहत ग्राहकों को GST बिलिंग के प्रति जागरूक करने के लिए आकर्षक पुरस्कार योजना लागू की गई है। इस नई पहल के तहत ग्राहक अपनी खरीदारी के पक्के बिल की फोटो विभाग के व्हाट्सएप नंबर पर भेजकर लॉटरी में भाग ले सकते हैं और पुरस्कार जीत सकते हैं। स्टेट GST विभाग के ज्वाइंट कमिश्नर जे एस शुक्ला ने बताया कि ये योजना इकतीस अक्टूबर तक लागू रहेगी। इस दौरान मिठाई, ड्राई फ्रूट्स और गिफ्ट हैम्पर खरीदने वाले ग्राहकों को दुकानदार से GST नंबर वाला पक्का बिल लेना होगा। महत्वपूर्ण बात यह है कि बिल पर ग्राहक का मोबाइल नंबर अवश्य अंकित होना चाहिए ताकि विजेता से संपर्क किया जा सके। इसके लिए कुछ व्हाट्सएप नंबर भी जारी किए गए हैं, जैसे सात दो तीन पाँच शून्य शून्य एक शून्य छह शून्य, सात दो तीन पाँच शून्य शून्य एक शून्य छह एक और सात दो तीन पाँच शून्य शून्य दो आठ तीन चार। ग्राहक इनमें से किसी भी एक नंबर पर अपने बिल की फोटो भेज सकते हैं। इस योजना का मुख्य उद्देश्य GST चोरी पर अंकुश लगाना और कर संग्रह में पारदर्शिता लाना है। उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन यानी कि एनएचएम ने राज्य में कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के चौहत्तर सौ एक पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है। आवेदक 28 अक्टूबर 2024 से लेकर 17 नवंबर 2024 तक आवेदन कर सकते हैं। यह आवेदन एनएचएम की आधिकारिक वेबसाइट upnrhm.gov.in पर उपलब्ध है। विस्तृत जानकारी के लिए अभ्यर्थी एनएचएम की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन देख सकते हैं। आरक्षित और अनारक्षित पद इस भर्ती में 2960 पद अनारक्षित हैं, जबकि 740 पद आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी कि ईडब्ल्यूएस, उन्नीस पद अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी, एससी के लिए 1555 पद और 148 पद एसटी के लिए आरक्षित है। चयन प्रक्रिया में कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि सीबीटी और दस्तावेज सत्यापन शामिल होंगे। इस परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को ही आगे के चरणों में स्थान दिया जाएगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। ऐसी और भी खबरों को देखने के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Uttar Pradesh Times.
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.